दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार ने स्टूडेंट्स को बड़ा तोहफा दिया है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने अनाउंसमेंट की है कि जिस फैमिली की एनुअल इनकम एक लाख रुपए से कम है, उनको Fees की 100% स्कॉलरशिप मिल जाएगी। यानी ऐसे लोग जितनी Fees जमा करेंगे उनको उतने ही रुपए स्कॉलरशिप के रूप में मिल जाएंगे। वहीं जिन स्टूडेंट्स की फैमिली की एनुअल इनकम एक लाख रुपए से ढाई लाख रुपए है, उनको Fees की 50% स्कॉलरशिप मिल जाएगी। इसके अलावा जिस परिवार की एनुअल इनकम ढाई लाख रुपए से छः लाख रुपए तक है, उनको 25% स्कॉलरशिप वापस मिल जाएगी। दिल्ली सरकार के इस फैसले से गरीब स्टूडेंट्स और मिडिल क्लास स्टूडेंट्स को काफ़ी राहत मिलेगी। इसके अलावा सरकारी School के छात्रों को CBSE बोर्ड की Fees नहीं देनी होगी। अभी तक स्टूडेंट्स को पंद्रह सौ रुपये CBSE बोर्ड की Fees देनी पड़ती थी, जो कि अब दिल्ली सरकार ने माफ़ कर दी है। जो Student 100% स्कॉलरशिप के रूप में अपनी Fees का पूरा पैसा वापस लेना चाहते हैं तो उन स्टूडेंट्स को एक लाख रुपए से कम का Income Certificate बनवा कर देना होगा, तभी उनका पूरा पैसा बैंक अकाउंट में आ जाएगा। अगर आपको Income Certificate बनवाना नहीं आता है या उसका फॉर्म भरना नहीं आता है तो आप हमारी वीडियो देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना। Thank you.